एक भेड़िए की कई दिनों से चारागाह में चरती भेड़ों पर नजर थी। तो प्यारे दोस्तों, कहानी को लास्ट तक जरूर सुनना और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। एक दिन भेड़िया चुपके से चारागाह में घुस गया और एक मेमना चुराकर जंगल की तरफ भागने लगा। तभी रास्ते में शेर भेड़िया के ऊपर झपट पड़ा और मेमना छीनकर भागने लगा। भेड़िया चिल्लाया, ये गलत बात है, तुम मेरा मेमना चुराकर नहीं भाग सकते। शेर ने पलटकर उत्तर दिया, ये मेमना कब से तुम्हारा हो गया? इसे तो तुमने चुराया है। चलो मान लेता हूं कि चारागाह से चुराकर मेमना तुम्हारा हो गया, तो तुमसे छीनने के बाद अब ये मेरा हो गया। छीन सकते हो तो छीन लो। भेड़िया शेर से कहां लड़ पाता। मन मसोस कर वह लौट गया। इस कहानी से सीख मिलती है कि गलत तरीके से पाई गई चीज उसी तरीके से हाथ से निकल जाती है जिस तरीके से भेड़िया के हाथ से मेमना।